नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल के साथ। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। सो, सवाल आता है कि सर एक महीने बचे हुए CSIR के एग्जाम में what should be our strategy to crack CSIR efficiently within one month. तो जी हाँ, मैं वो अमृत लेके आ चुका हूं जिस अमृत के लिए आप इस वीडियो में जुड़े हुए हैं। यही अमृत जो है वो आपको CSIR क्वालिफाई कराएगा। लेकिन क्वालिफाई कराने से पहले, स्ट्रेटेजी पे बात करने से पहले और अमृत की बात करने से पहले let's talk about one thing. अगर मैं डिस्कस करूं आपसे, there is a one classroom. अब उस क्लासरूम में जो है कई सारे बच्चे, मान लेते हैं कि मैं एक टीचर हूं या कोई भी एक्स वाई जेड एक टीचर है। अब एक क्लासरूम में जो है कई सारे बच्चे बैठे हुए हैं, मेरी एक कोचिंग है, मान लेते हैं मैं आके पढ़ा रहा हूँ। अब मान लेते हैं उस क्लासरूम में जो है पचास बच्चे हैं और पचासों बच्चे जो है मेरे लेक्चर को देख रहे हैं। तो आप खुद सोचिए कि क्या मैं सिर्फ एक बच्चे पे फोकस करके क्लास में पढ़ाऊंगा या पचासों बच्चों को इक्वल फोकस करूंगा। तो शायद आपके जवाब होगा कि सभी पे इक्वल फोकस करूंगा, और डेफिनेटली यस, क्योंकि मेरे लिए सभी बच्चे जो है वो बराबर हैं, तो मैं सभी पे इक्वल फोकस करूंगा और सभी को बराबर पढ़ाऊंगा। इसी तरीके से मैंने कोर्सेज पढ़ाता रहा और धीरे-धीरे जो है वो कोर्स कंप्लीट हुआ, एग्जाम करीब आए और उन सभी बच्चों ने जो क्लास में थे उन्होंने एग्जाम दिया, लेकिन पचास के पचास बच्चों ने एग्जाम को क्वालिफाई किया ही नहीं। कुछ बच्चे जो थे उन्होंने क्वालिफाई किया। फिर मैं उनसे जब पूछने गया कि आखिर में आपने क्वालिफाई क्यों किया, और जिन्होंने नहीं क्वालिफाई किया मैं उनसे भी पूछने गया तो उन्होंने क्वालिफाई क्यों नहीं किया, तो उसमें जो है कई सारी चीज़ें बात निकल के आई। तो जो जिन्होंने क्वालिफाई किया और जिन्होंने नहीं क्वालिफाई किया उन सभी का था कि सर आपने अपनी मेहनत तो पूरी दी थी, मेरे अंदर ही कमी रह गई। या जिन्होंने क्वालिफाई किया फिर वही बात थी कि आपने अपना एफर्ट पुट किया था, लेकिन मैंने थोड़ा बहुत ऐसे वैसे रिवाइज कर लिया, यहां से प्रैक्टिस कर लिया, तो मेरी जो है क्वालिफिकेशन हो गई। अब इस पूरी कहानी का सार ये है कि एक्चुअली में जो इंसान CSIR क्वालिफाई करता है वो इस वजह से नहीं करता कि टीचर जो है वो कौन सा है, कोचिंग कौन सी है, ये चीजें कौन सी हैं। वो उसमें जो 50% एफर्ट होता है उसकी सेल्फ स्टडी का होता है। Yes, coaching will help you. देखो एक वही बात होती है कि आपको द्रोणाचार्य एक बार अर्जुन बना देंगे, ठीक है, आप एक बार जो है शिक्षा ले लेंगे, चाहे वो कृष्ण की बात करिए, संदीपनी से उन्होंने शिक्षा ली थी, या किसी की भी बात करें तो उन्होंने वो गुरुकुल सभी को जाना होता है, और एक बार शिक्षा लेने के बाद उस शिक्षा का उपयोग करना होता है। और हर टीचर जो है वो एक ब्रिज जैसा होता है। ब्रिज कैसे कि एक तरफ से दूसरे तरफ आपको पहुंचा देता है वहीं पे रहते हुए, और हर एजुकेटर हर प्लेटफॉर्म वही करता है। डिफरेंस आता है आपके सेल्फ स्टडी में, मतलब जो एक्चुअल में क्वालिफिकेशन के लिए इसेंशियल है that is your self study. जो अक्सर कोचिंग, अक्सर यूट्यूब पे कोई नहीं कहेगा, कहेगा भाई मेरा पढ़ लो सब हो जाएगा। अगर उनके पढ़ने से सबका हो रहा होता तो क्यों ना 50 के 50 बच्चों क्वालिफाई कर गए, 5-10 क्यों किए और वो भी क्यों नहीं किए। किसी भी कोचिंग के किसी भी क्लासरूम के सभी बच्चे कभी क्वालिफाई नहीं करते। तो अगर आप ये कहेंगे सिर्फ कोचिंग का हाथ है क्वालिफिकेशन में या सिर्फ टीचर का हाथ है, तो नहीं है। टीचर प्लस स्टूडेंट एक म्यूचुअल इफेक्ट होता है जिसको बोलते हैं सिम्बायोसिस या mutualism, and that you have to show. जिस दिन आपको ये समझ में आएगा कि म्यूचुअलिज्म में एजुकेटर सभी के लिए बराबर है, आप उतना एफर्ट करिए। इसमें अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो लंबी जो है मैंने इतनी चिनाब झेलम जैसी कहानी बताई, इसका क्या तात्पर्य है? तात्पर्य यह है कि एक महीने बचे हुए और इस एक महीने में मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपका एफर्ट ही यहां से आपको लेके जाएगा। जो पढ़ना था पढ़ लिया, चाहे कहीं से भी पढ़ा हो, किसी भी सोर्स से पढ़ा हो। अब बहुत ज्यादा नया पढ़ने का वक्त तो बचा नहीं है। अब ऐसा तो नहीं है कि आप 2 यूनिट पढ़े हो, अब इतने में 10 यूनिट पढ़ लोगे और क्वालिफाई भी कर जाओगे। देखो एक दो का लक लग सकता है, तुक्का लग सकता है, लेकिन सभी का तुक्का लगे ये जरूरी नहीं है। तो 1 मंथ इज here and इस 1 मंथ को सही यूटिलाइज करिए सेल्फ स्टडी के ऊपर, रेदर देन कि बहुत भटकने की बजाय। अब उस 1 मंथ को कैसे आप यूटिलाइज कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक प्लान बना लीजिए। आपने अभी तक जितनी यूनिट पढ़ी है, कितनी थोड़ी बहुत बची है, कितने को 2-3 बार रिवाइज किया है, कौन ज्यादा स्ट्रांग आपका है, कौन वीक है, किसमें ज्यादा आपको अभी नोट्स देखने हैं, किसमें नहीं देखने, किसके शॉर्ट नोट्स तैयार है, किसके कीवर्ड्स तैयार है। पहले तो आप अपने नोट्स को शॉर्ट आउट, मतलब आप अपने यूनिट्स को सॉर्ट आउट करिए, जो भी आप तैयार करें। अगर यूनिट वाइज नहीं पढ़ रहे हैं तो आप अपने टॉपिक्स को कि हाँ भाई मतलब ये, ये चीज़ें अभी पढ़नी है, ये चीज़ें पढ़ चुके हैं। और अगर आप कुछ भी नहीं है इसमें से, तो आप जो कुछ भी जिस प्लेटफॉर्म पे जैसे भी पढ़े हो, जितना पढ़ चुके हो उसको लगभग लगभग धीरे धीरे पॉज की कंडीशन में लेके जाइए। मतलब अब जो पढ़ चुके हैं उसी को रिवीजन और रिकॉल करिए। और मैं बार बार रिकॉलिंग को जो है तवज्जो देता हूँ, उसको मैं अभी वीडियो में बता भी चुका हूँ। एक पहले भी वीडियो मैंने रिकॉलिंग के ऊपर डाला था और साथ ही मैं अभी एक वीडियो में अभी अपलोड किया हूँ, उसमें भी आप देख लीजिएगा कि रिकॉलिंग का इम्पैक्ट क्या होता है। मैंने थोड़ा सा और साइंटिफिक वे में समझाने की कोशिश करी है। तो अब सवाल ये आता है कि जैसे ही आप एक अपने प्लान को तैयार करते हैं तो उसमें पहले आप शेड्यूल बना लीजिए। शेड्यूल क्या है कि मुझे इतनी यूनिट्स मेरी स्ट्रांग है, इतनी जो है मीडियम है और इतनी वीक है। आप स्ट्रांग से शुरू करिए, अब वीक से करने का टाइम नहीं है। पहले आप उनको तैयार कर लीजिए जो आपको अच्छे हैं, उनको एक दो बार रिवाइज करिए। और अब ऐसा समय आना चाहिए कि अगर फॉर एग्जाम्पल मैं आपके अक्सर SPR approach, study, practice, revision यही बात करता हूँ, एसपीआर या recalling, study, practice and recalling. तो स्टडी, प्रैक्टिस एंड रिकॉलिंग की जब बात करें तो अब वो समय है जहां पे स्टडी प्रैक्टिस और रिकॉलिंग का जो टाइम है वो लगभग बराबर हो जाना चाहिए। मतलब लगभग अगर आप 10 घंटे पढ़ रहे हैं तो उसमें 10 घंटे या 12 घंटे, तो लगभग 4-4 घंटे आप 4 घंटे स्टडी पे दीजिए, 4 प्रैक्टिस पे और 4 घंटे रिकॉलिंग पे। अगर आप 8 घंटे पढ़ रहे हैं या 9 घंटे पढ़ रहे हैं तो 3-3 घंटे दीजिए, जितने भी आपके पास समय है। लेकिन कम से कम 2 घंटा प्रैक्टिस और 2 घंटा रिकॉलिंग तो आपको अब देना ही पड़ेगा। और 2 घंटे प्रैक्टिस में ऐसी प्रैक्टिस नहीं कि बस बैठ गए एक क्वेश्चन तो आधे घंटे में एक ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, not like that one. Your practice should be time bounded. आपकी प्रैक्टिस जो होनी चाहिए वो टाइम बाउंडेड होनी चाहिए। मतलब आप 2 से 3 मिनट का टाइमर लगाइए, हर क्वेश्चन को उतने ही टाइम में सॉल्व करने की कोशिश करिए और खुद से जब ना हो तब किसी की मदद लीजिए। दूसरे के वीडियो देख के क्वेश्चन मत सॉल्व करना। वीडियो से अगर सॉल्व कर रहे हो तो फिर आपको बहुत नुकसान होगा, क्योंकि इससे उसकी बुद्धि मजबूत हो रही है जो वीडियो में बता रहा है, आपकी बुद्धि का यूज नहीं हो रहा। ये वही हालत है कि मैं डंबल मार के सिखा रहा हूं, देखो ऐसे डंबल मारते हैं और बैठे-बैठे आप सोच रहे हो कि आपके बाइसेप्स बन जाएंगे। ये आपको समझना बहुत जरूरी है। You have to practice, you have to use your brain, you have to increase your problem solving skill. अगर आपको अपने दिमाग को मजबूत करना है, आपको अपने प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को मजबूत करना है, तो आपको जो है क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, वो भी टाइम बाउंड। दूसरा कि जितने क्वेश्चन पहले तो पीवाईक्यू से शुरू करिए और उनको फिनिश करिए। जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आ चुके हैं उनको सॉल्व कर लीजिए जितना हो सके जल्दी से जल्दी। और अगर समय बचता है तब जाके किसी और एग्जाम या किसी और प्लेटफॉर्म या किसी और बुक से जो है सॉल्व करिएगा। First solve your all PYQs till now, जहां तक आपको मिल जाता है, गूगल से लेके कई सारे जगहों पे पीडीएफ अवेलेबल है, ठीक। तो practice should be in time bounded and PYQs का सोल्यूशन आप पूरा करिए, ये प्रैक्टिस में ध्यान रहे। दूसरा वापस आते हैं that study. अब अगर आप कोई यूनिट जो है नहीं किए हुए हैं तो उन यूनिट्स को पकड़ लीजिए। मान लेते हैं कोई यूनिट चल रही है, लगभग मैं मान के चलता हूँ कि इस टाइम तक बहुत सारे प्लेटफॉर्म से, बहुत सारे जहां से भी आप एसोसिएटेड रहे होंगे या सेल्फ स्टडी कर रहे होंगे, तैयारी पढ़ने वाली जो चीज़ है वो लगभग कंप्लीट कर चुके होंगे। थोड़ा बहुत बचा होगा तो उनको आप साथ में चला सकते हैं, उन्हीं के लिए आपको बस समय देना है, ठीक है। तो अब उनको पढ़ने के लिए आप चाहे बुक का सहारा ले रहे हैं, कोचिंग का सहारा ले रहे हैं या कहीं का भी सहारा ले रहे हैं, ये आपकी जिम्मेदारी है। अब इसके बाद स्टडी याद रहे कि आपकी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए। लंबी का मतलब ये नहीं कि दिन भर पढ़ ही रहे हैं, it should be again 4 to 5 hours only, बस उसके बाद नहीं। Then most important recalling this 1 month. याद रहे कि ये जो शाहरुख खान का एक बहुत ही फेमस डायलॉग था, ये आखिरी 70 घंटे वाले जो थे ना, वो स-, 70 मिनट, नॉट घंटे, 70 मिनट वाला जो डायलॉग, डायलॉग था वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आप 70 मिनट जैसे वो बोलते थे, वो आपका आखिरी 3 घंटा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, 180 मिनट्स। लेकिन उस 180 मिनट से पहले ये लास्ट 1 मंथ अगेन याद रहे कि recalling is very very important. Recalling कैसे करना है ये मैं कई दफा बता चुका हूं, एक बार फिर से मैं क्विक बता देता हूं कि आप रिकॉलिंग का मतलब है कि पहले एक बार क्विक ओवरव्यू कर लीजिए कि रिप्लिकेशन में क्या क्या है, ट्रांसक्रिप्शन में क्या क्या है, ट्रांसलेशन में क्या है। फिर कॉपी बंद, नोट्स बंद, बैठ जाइए या वॉक करिए, जो भी करना है। आंख बंद करना है तो करिए, नहीं करना है तो मत करिए। शुरू शुरू में आंख बंद करके रिकॉलिंग करेंगे तो जल्दी याद हो, जल्दी दिमाग जो है उनको रिकॉल कर पाएगा, नहीं तो आप आंख खोल के भी कर सकते हैं। कि रिप्लिकेशन में जो टर्म्स आपने पढ़े, जो चीजें आपने पढ़ी, वो सब चीजें क्या थी, रिकॉल करिए उन सब चीजों को। और हर दिन जो है, जैसे आपने अगर दो से तीन घंटे रिकॉलिंग पे देने हैं और देने ही हैं, और रिकॉलिंग पे फोकस करिए, टर्म्स पे, कीवर्ड्स पे, लाइंस पे। याद रहे रिकॉलिंग शॉर्ट नोट्स जैसी चीजों से नहीं होती। शॉर्ट नोट से पार्ट सी के क्वेश्चन नहीं बनते, पार्ट बी के शायद बन जाए। पार्ट सी के लिए आपको डिटेल स्टेटमेंट चाहिए होता है, इसलिए आप जिस नोट से पढ़ रहे हैं उसी से पढ़ते रहिए, उसी को रिकॉल करिए, मतलब उसी को देख के उसी को इमेजिन करिए, उन कीवर्ड्स, उन चीजों को, उन इंफॉर्मेशन को। अक्सर लोगों में इल्यूजन होता है कि मैं छोटा नोट्स बना लूं तो मेरे लिए अच्छा रहेगा, बहुत फायदेमंद नहीं होता short notes, but yes this is your choice कि आपको क्या करना है। लेकिन हाँ, रिकॉलिंग के लिए दो से तीन घंटे देने हैं, बिना देखे रिकॉल करना है, बीच में अटके तो हेल्प ले लीजिए, लेकिन तब तक करिए। फॉर एग्जाम्पल कि आपके पास तीस दिन है, मतलब वही लगभग लगभग दस यूनिट आप टारगेट कर रहे हैं, तो एक यूनिट को प्रॉपर रिकॉल करने के लिए आपके पास तीन दिन है, लेकिन ये तीन तीन दिन आपको नहीं देने हैं, आपको सिर्फ दो दिन देने हैं और दो दो दिन देने हैं। पहले बीस दिन दस यूनिट को रिकॉल कर लेना है, दो दो दिन में पूरी यूनिट रिकॉल होनी चाहिए, ये ध्यान रहे। आपको अब किस टाइम लिमिट से करना है, किस एफिशिएंसी से करना है, किस स्पीड से करना है, ये आप डिसाइड करिए। रिकॉल कर लेने के बाद लास्ट के दस दिन फिर एक एक यूनिट चलनी चाहिए। इस तरीके से करिए कि पहले दो दिन एक एक यूनिट, फिर लास्ट में वन वन दिन में पूरी एक यूनिट रिकॉल होनी चाहिए, और ये होनी चाहिए, तब जाके आपको जो एग्जाम में बैठोगे तब मजा आएगा कि हाँ यार मैं तैयारी करके आया हूं। और प्रैक्टिस के साथ भी यही होना चाहिए, same concept with the practice. दो घंटे दे रहे हैं तो दो दिन में एक यूनिट के पूरे पीवाईक्यू सॉल्व, एक फिर उसके बाद पीवाईक्यू सॉल्व, पीवाईक्यू सॉल्व, ऐसे दस यूनिट कर लिए पूरे। फिर अगले दिन जो थोड़े बहुत बचे हुए उनको सॉल्व कर रहे हैं, मॉक टेस्ट दे रहे हैं, कुछ ऐसे दे रहे हैं, ये चीज होनी चाहिए। तो एसपीआर को अपने तीस दिन में कुछ ट्वेंटी प्लस टेन के हिसाब से डिवाइड कर लीजिए। ट्वेंटी स्टडी जो कर रहे हैं उसके लिए अपना समय निकाल लीजिए, लेकिन प्रैक्टिस और रिकॉलिंग के लिए कम से कम दो दो घंटे निकाल लीजिएगा। दो दिन में एक यूनिट कंप्लीट करिए प्रैक्टिस करके पीवाईक्यूज का और रिकॉलिंग करके कॉन्सेप्ट्स का, और फिर दस बीस दिन में पहले दस दिन पूरा तैयार हो, फिर उन्हीं को फिर से एक एक दिन में जो है करना है। जो पहले दो दिन में कंप्लीट कर रहे थे अब वही एक दिन में करो, और इस तरीके से जो है तैयारी करोगे और फिर एग्जाम हॉल में पहुंचोगे तो देखना कितना अच्छा आपका जो है प्रिपरेशन रहेगा। बाकी अगर आपके पास कुछ अदर इनपुट्स हैं, शॉर्ट नोट्स, कीवर्ड्स है, टैग्स है, ऑल है, उनका यूज कर सकते हैं। लेकिन yes again don't fall in the trap of videos and lots of revision courses.
ये जाल है जाल, फंस जाओगे मछली की तरह, फिर तड़फते रहोगे, मिलेगा कुछ नहीं। मैं अपने फ़ायदे के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं कुछ बहुत उसलिए नहीं बोल रहा हूँ, सिर्फ मैं आपको इस इतना सजेशन देना चाहता हूँ। आप खुद इतने इंटेलेक्चुअल लेवल पे होंगे, लेकिन आजकल इतना कॉमन सेंस कहते हैं ना, common sense is not so common nowadays, इसलिए समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि self study is one of the most important thing जो आपको क्वालिफाई कराएगी या नहीं कराएगी। टीचर ने अपनी मेहनत कर दी है, उसके दो चार दस वीडियो से आपका पूरा कुछ नहीं बदल जाएगा। याद रहे, ये आप इस तीस दिन को कितना ज्यादा यूटिलाइज करते हो खुद से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर कोई टॉपिक पे बात करना चाहते हैं, कोई इश्यूज है, दिमाग में कुछ बातें आ रही हैं, तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये इश्यूज है या इस बात पे सर कुछ सजेशन दे सके, तो मैं definitely I would like to कि मैं उन टॉपिक्स पे बात करूं। तो आप लोग बताइए, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और दोस्तों तक पहुंचाइए, उन्हें भी फायदा मिले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and जय हिंद।